2024 और 2025 कॉमेडी मूवी लवर्स के लिए कमाल का साल होने वाला है, क्योंकि ये दो सालों में बहुत ही ज़बरदस्त कॉमेडी फिल्में आने वाली है। तो आज हम Top 10 कॉमेडी फिल्मों के बारे में बात करने वाले हैं, जिन फिल्मों के लिए ऑडियंस बहुत ज़्यादा वेट कर रहे हैं और इन फिल्मों के अंदर हम सभी को ज़बरदस्त कमाल की कॉमेडी देखने को मिलेगी। तो चलिए देखते हैं। वैसे कुछ इंटरेस्टिंग फिल्में आ रही है, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, लाइक का बटन दबा दीजिए। शुरू करते हैं। नंबर टेन पर Welcome To The Jungle. ये फिल्म बॉलीवुड की एक बहुत ही मल्टी स्टार कॉमेडी फिल्म होने वाली है, जिसमें अक्षय कुमार के साथ ढेर सारे एक्टर देखने को मिलेंगे। फिल्म में कुछ कमाल के एक्टर जिनको अच्छी कॉमेडी करने आती है वो भी देखने को मिलेंगे। फिल्म के director great director Ahmed Khan है। ये फिल्म वेलकम फ्रेंचाइज की तीसरी फिल्म है जिसको बहुत ही बड़ी स्केल पर बनाया जा रहा है। श्रेयस तलपड़े जो कि फिल्म के अंदर देखने को मिलेंगी, उनका कहना है कि वेलकम थ्री को देखकर हम लोग हंसते हंसते पागल हो जाएंगे। तो देखते हैं। वैसे ये स्टार कास्ट वाली कॉमेडी फिल्म इसी साल 22 दिसंबर को आने वाली है। नंबर नाइन पर एक अनटाइटल्ड फिल्म है। यह फिल्म एक कॉमेडी फिल्म होगी जिसकी ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो चुकी है। दरअसल यह फिल्म पहले 2023 में थिएटर में आने वाली थी, लेकिन अब यह फिल्म 2024 में आएगी। इस कॉमेडी फिल्म में संजय दत्त और अरशद वारसी की शानदार कॉमेडी करते हुए दिखाई देंगे। फिल्म को डायरेक्टर सिद्धांत सचदेव डायरेक्ट कर रहे हैं। फिल्म का पहला लुक पोस्टर आ चुका है, जिसमें आप इन दोनों अभिनेताओं को जेल के अंदर देख सकते हैं। नंबर एट पर है Stree two. Stree two film Bollywood की तरफ से आने वाली हॉरर कॉमेडी फिल्म है। ये फिल्म 2018 में आई सुपरहिट फिल्म स्त्री का सिक्वल होने वाली है, जिसमें हमको कमाल की कॉमेडी और हॉरर देखने को मिला था। ठीक उसी तरह से इस फिल्म के भी अंदर हमको जबरदस्त कॉमेडी प्लस हॉरर देखने को मिलेगा। इस Stree two film supernatural universe का पार्ट होगी, जिसमें कई सारी फिल्में ऑलरेडी आ चुकी है। फिल्म में वरुण धवन का स्पेशल कैमियो होगा एज अ भेड़िया। फिल्म में एक बार फिर से राजकुमार राव और श्रद्धा कपूर देखने को मिलेंगी। ये फिल्म 30 अगस्त 2024 के मौके पर देखने को मिलेगी। नंबर सेवन पर है खेल खेल में। ये फिल्म एक मल्टी स्टारर कॉमेडी फिल्म होने वाली है, जिसमें हमको कुछ दोस्तों की कहानी देखने को मिलेगी। इस फिल्म की स्टार कास्ट कमाल की है। फिल्म में अक्षय कुमार के साथ फरदीन खान, आदित्य शील, वाणी कपूर, तापसी पन्नू दिखाई देंगी। 2007 की सुपरहिट फिल्म हे बेबी के बाद अक्षय कुमार और फरदीन खान की कमाल की जोड़ी इस फिल्म के अंदर हमको एक बार फिर से देखने को मिलेगी। फिल्म की शूटिंग ऑलरेडी शुरू हो चुकी है। फिल्म को डायरेक्टर मुदस्सर अजीज डायरेक्ट कर रहे हैं, जो कि हैप्पी भाग जाएगी और पति पत्नी और वो जैसी फिल्मों को डायरेक्ट कर चुके हैं। वैसे ये फिल्म में रिलीज होगी। नंबर सिक्स पर है Madgaon Express. यह फिल्म एक कॉमेडी ड्रामा फिल्म है जिसमें हमें तीन दोस्तों की कहानी देखने को मिलेगी जो कि बचपन से गोवा जाने का सपना देख रहे हैं और वो बड़े होकर गोवा की एडवेंचरस ट्रिप मारते भी हैं। ट्रेलर के स्तर पर यह फिल्म एक परफेक्ट कॉमेडी फिल्म लग रही है। इस फिल्म में दिव्येंदु शर्मा, प्रतीक गांधी, अविनाश तिवारी और नोरा फतेही देखने को मिलेंगे। बेहतरीन बात यह है कि यह फिल्म को लिखा और डायरेक्ट किया है कुणाल खेमू ने, जो कि कई बेहतरीन कॉमेडी रोल्स को पहले ही निभा चुके हैं। यह फिल्म 22 मार्च 2024 के मौके पर थिएटर में आने वाली है। नंबर फाइव पर है एक अनटाइटल्ड कॉमेडी फिल्म। यह फिल्म एक बड़े बजट की कॉमेडी एंटरटेनमेंट फिल्म होगी जिसे डेविड धवन डायरेक्ट करेंगे, जो कई शानदार कॉमेडी फिल्में बना चुके हैं, लेकिन इनकी पिछली कई फिल्में बहुत ही बिलो एवरेज रही हैं बॉक्स ऑफिस पर। तो उम्मीद है कि ये फिल्म कड़क मूवी बनकर आएगी। इस फिल्म में वरुण धवन मुख्य भूमिका में नजर आएंगे, जो कि डेविड धवन के डायरेक्शन में पहले से ही तीन फिल्में कर चुके हैं, मैं तेरा हीरो, जुड़वा दो और कुली नंबर वन। यह बाप बेटे का फोर्थ कोलैबोरेशन होगा एक साथ और यह डेविड धवन की 46 फिल्म होने वाली है एज अ डायरेक्टर। जी हाँ, इस फिल्म में वरुण धवन दो अभिनेत्रियों के साथ रोमांस करते हुए नजर आएंगे। फिल्म में दो हीरोइनें देखने को मिलेंगी। यह फिल्म इस साल से फ्लोर पर जाएगी, जबकि यह बड़े बजट की कॉमेडी फिल्म 2025 की शुरुआत में ही रिलीज होगी। नंबर फोर पे है हाउसफुल फाइव। इस फिल्म के लिए हर कोई वेट कर रहा है और एक्साइटेड है क्योंकि ये फिल्म इंडियन सिनेमा की अब तक की सबसे महंगी कॉमेडी फिल्म होगी जिसका बजट 375 करोड़ होने वाला है। तो देखते हैं फिल्म के अंदर हमको क्या बवाल देखने को मिलता है। हाउसफुल फाइव फिल्म एक heavy V F X comedy film होगी जिसमें हमको एक माइंड ब्लोइंग स्टोरी देखने को मिलेगी, ऐसा मेकर्स का कहना है। फिल्म को दोस्ताना फिल्म डायरेक्टर तरुण मनसुखानी डायरेक्ट कर रहे हैं। फिल्म में अक्षय कुमार और रितेश देशमुख हमेशा की तरह मेन लीड में दिखाई देंगे। ये फिल्म पहले दिवाली 2023 को आने वाली थी, लेकिन अब ये मूवी 6 जून 2025 को आने वाली है। नंबर थ्री पर है विक्की विद्या का वो वाला वीडियो। ये फिल्म एक फैमिली कॉमेडी ड्रामा फिल्म होगी जिसमें राजकुमार राव और तृप्ति डिमरी की जोड़ी देखने को मिलने वाली है। ये फिल्म एक मज़ेदार कॉमेडी फिल्म होगी। फिल्म की कहानी नब्बे की दशक की है। कहानी एक छोटे से कस्बे की होगी जहां वी एच एस टेप मिलता है जिसमें विकी विद्या का वो वाला वीडियो होता है। कौन सा वीडियो वो हमें फिल्म देखकर पता चलेगा। मेकर्स ने कहा है कि ये फिल्म 106% पारिवारिक होगी। फिल्म में हमको भरपूर कॉमेडी और फुल ऑन एंटरटेनमेंट देखने को मिलेगा, ऐसा फिल्म के डायरेक्टर ने वादा किया है। फिल्म के डायरेक्टर राज शांडिल्या हैं, जो कि ड्रीम गर्ल और ड्रीम गर्ल टू जैसी बैक टू बैक हिट फिल्मों को डायरेक्ट कर चुके हैं। दोनों मूवीज में अच्छी कॉमेडी थी। दोनों मूवीज ने बॉक्स ऑफिस पर 100 करोड़ प्लस का नेट कलेक्शन भी किया था। ये फिल्म इसी साल थिएटर्स में रिलीज होगी।
नंबर टू पे है Hera Pheri 3। Hera Pheri 3 film Bollywood की आने वाली एक ऐसी कॉमेडी फिल्म है जिसका हर कोई वेट कर रहा है, वो भी सालों से। ये फिल्म हेरा फेरी फ्रेंचाइज का थर्ड इंस्टॉलमेंट होगी। हेरा फेरी और फिर हेरा फेरी में एकदम ज़बरदस्त कॉमेडी थी। दोनों फिल्मों को ऑडियंस से भरपूर प्यार मिला था। Hera Pheri 3 फिल्म में अक्षय कुमार, सुनील शेट्टी, परेश रावल अपने आइकॉनिक कैरेक्टर राजू, श्याम और बाबू राव के रोल में दिखाई देंगे। मैं इस फिल्म के लिए ज़्यादा एक्साइटेड हूं और शिद्दत से वेट कर रहा हूं। अगर आप भी मेरी तरह इस फिल्म का बहुत ज़्यादा वेट कर रहे हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप सभी को Hera Pheri 3 ज़रूर लिखना है। कहा जा रहा है ये film Welcome To The Jungle film complete होने के बाद फ्लोर पर आएगी। It means ये फिल्म 2025 में रिलीज होगी। नंबर वन प्लेस पे है Golmaal 5। Golmaal 5 फिल्म आने वाली है। फिल्म की ऑफिशियल अनाउंसमेंट काफ़ी साल पहले हो चुकी है। डायरेक्टर रोहित शेट्टी ने कंफर्म कर दिया है कि ये फिल्म आने वाले दो साल के अंदर ही आ जाएगी। इसका मतलब ये फिल्म हमको 2026 तक देखने को मिलेगी। रोहित शेट्टी ने कहा था कि ये फिल्म पिछली सभी फिल्मों में से बड़ी होगी, जिसमें एक्शन तो नहीं होगा लेकिन धमाकेदार कॉमेडी होगी। तो देखते हैं। तो आप लोग कौन सी कॉमेडी फिल्म का वेट कर रहे हो, आप सबको लिखकर बताना है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।